इनमें से किस प्रकार की दवाइयाँ अपच के निदान में काम आती है? प्रतिरोधी, पीड़ाहारी, प्रत्यामल, कीटाणुरोधी। तो इसमें जो लिखा हुआ है प्रति अम्ल है, ना कि प्रतिमल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि एंटासिड, एंटासिड होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Viprit lakshanon ke संकेतक जीन जोड़े को कहा जाता है। एलिल, एफ वन पीढ़ी, जीन प्रारूप, एकल संकर। करेक्ट आंसर हो जाएगा एक एलिल कहा जाता है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब किसी द्रव को तेजी से घुमाया जाता है तो सघन कण नीचे तथा हल्के कण ऊपर रहते हैं, इस सिद्धांत का उपयोग किया जाता है। अपकेंद्रण में, आंशिक आसवन में, बाष्पीकरण में, निस्यंदन में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपकेंद्रण में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। किसी वस्तु का आभासी व विवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण द्वारा, समतल दर्पण द्वारा, अवतल लेंस द्वारा। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, अवतल दर्पण द्वारा। हेबर प्रक्रिया में उपयुक्त तापमान और उद्दीपक कितना जरूरी होता है? तो इसमें 450 डिग्री सेल्सियस आयरन, तो आयरन की और 450 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। दृष्टि दोष, दृष्टि वैषम्य तब उत्पन्न होता है जब कॉर्निया की आकृति गोलीय नहीं होती। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। मुख्य अक्ष के समांतर गुजरने वाली किरणें उत्तल लेंस से अपवर्तन के पश्चात गुजरती है। वक्रता केंद्र से, मुख्य फोकस से, अपरिवर्तित रहती है प्रकाश केंद्र से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुख्य फोकस से। अब ये कैसे होता है वो मैं तुम्हें बताता हूँ। जैसे लेंस है ही, ठीक है, ये समांतर किरणें आ रही है तो ये यहाँ से मुड़ेगी और इधर जा कर के मिल जाएगी, तो इसको हम बोलेंगे फोकस, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस। तो यहाँ से निकल जाएगी ऐसे, तो इसको हम बोलेंगे एफ वन।
चलो अगला देखते हैं। किसी वस्तु का आभासी व विवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। तो आभासी और विवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए ये उत्तल उत्तल लेंस दो में पाया जाता है। उत्तल लेंस उत्तल लेंस में पाया जाता है और अवतल दर्पण दर्पण। जैसे उत्तल लेंस और अवतल दर्पण दोनों में बनने वाले प्रतिबिंब वास्तविक बन तो होते, बने होते हैं, लेकिन जब ध्रुव और फोकस के बीच में रखते हैं वस्तु को तो हमें आभासी और विवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अवतल दर्पण, अवतल दर्पण ऑप्शन सी करेक्ट होगा। पीलिया एक ऐसी स्थिति है जिसमें रक्त में बिलु किसका संचय हो जाता है? Albumin, globulin, haemoglobulin. Correct answer हो जाएगा बिलीरुबिन, ऑप्शन डी। उत्तम श्रेणी का कोयला है तो पीलेवेटी, तो पीलेवेटी टी का मतलब होता है लास्ट का एंथ्रासाइट, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। इस तरह से ट्रिक्स वर्ग से हम किसका अध्ययन करते हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें देखो आनुवंशिकी, कोशिका जीव विज्ञान, जैव विकास, प्रकाश संश्लेषण। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आनुवंशिकी। आनुवंशिकी हम किस तरह से करते हैं, जैसे कि मटर के हम जेनेटिक प्रोसेस को इस तरह से स्क्वायर बना बना करके दिखाते हैं ना कि इसमें कितना प्रतिशत है, तो ये क्या है, इसी को हम पुनेट वर्ग कहते हैं। इस तरह से जो खाने बना बना करके हम दिखाते हैं कि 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 पहली पीढ़ी में कितना हुआ था कि एक अनुपात दो, इस तरह से। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक गुण प्रदर्शित करता है? मोलिब्डेनम, एल्युमिनियम, बेरिलियम, ग्रेस, एसएन। तो इसमें बेरिलियम ऑप्शन सी सही होगा क्योंकि इसमें ये क्षारीय मृदा धातु तत्व है, तो क्षारीय मृदा धातु है।
सामान्यतः रक्त में श्वेत रुधिर कणिकाओं की संख्या लाल रुधिर कणिकाओं की तुलना में होती है, कम होती है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। अनुवाद प्रक्रिया का दमन करने वाला ट्रिपलेट कोड है। U G G, U A U G, U A A, U A C. Correct answer हो जाएगा U A A, option C. सर्वदाता रुधिर समूह कौन सा है? सर्वदाता रुधिर वर्ग कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ओ, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। कार्बन का कौन सा प्रारूप जियोडेसिक गुंबद जैसा स्वरूप रखता है? ऑप्शन कार्बन नैनोट्यूब, ग्रेफाइट, हीरा, फुलरीन। करेक्ट आंसर हो जाएगा फुलरीन। फुलरीन करेक्ट आंसर होगा। बैंकिंग उद्योग में, बेकिंग उद्योग में कौन से कवक का इस्तेमाल किया जाता है? Morel, black mould, yeast, mushroom. Correct answer हो जाएगा यीस्ट का। निम्न में से कौन सा रक्त समूह सर्व सार्वभौमिक ग्राही होता है जो ग्रहण करता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा A A B positive. Option A correct answer होगा। वीडियो हम साइंस के क्वेश्चन लेंगे जो सीईटी एग्जाम में आए हुए हैं। तो चलिए हम पेपर को शुरू करते हैं। पेपर को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में शेयर करना। ये ऐसे क्वेश्चन है जो एग्जामों में अक्सर पूछे जाते हैं। सिनकोना से प्राप्त, चलिए हम शुरू करते हैं। सिनकोना से प्राप्त मलेरिया की दवा का नाम बताइए। कुनैन, एट्रोपिन, सिनकोनिन, निकोटिन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कुनैन।
दोस्तों वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों में शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।